युवा साथियों, कल सुबह ग्यारह बजे पीपली तिराहा शाहपुरा, युवा बेरोजगारों का जो संकट आया है, यानी कि पेपर लीक माफियों ने युवा बेरोजगारों को सपनों को बेचने का काम किया है और उनके सपनों का एक तरह से हत्या करने का काम किया है, यानी कि पेपर लीक माफियाओं का खात्मा करवाने, पेपर लीक मुक्त राजस्थान करवाने और राजस्थान के आगामी भर्ती परीक्षाओं को बचाने के लिए रासुका कानून तत्काल लागू करवाने के लिए भर्ती परीक्षाओं की सी बी आई जांच करवाने और तथा जो तमाम लिप्त कर्मचारी पेपर लीक में उनको बर्खास्त करवाने और जो अपराधी जो भाग गए नेपाल से थाईलैंड उनको तत्काल गिरफ्तार करवाकर उनकी संपत्ति जब्त कर उनके मकानों पर बुलडोजर चलाने, तमाम उन मांगों को लेकर कल युवा आक्रोश महारैली जयपुर जिले के शाहपुरा में हम निकाल रहे हैं। तमाम युवाओं से मेरा निवेदन है कि कल ग्यारह बजे अधिक से अधिक संख्या में पहुंचिए और एक सरकार तक आवाज पहुंचाए कि दो हज़ार तेईस है, आने वाली चुनाव है, यदि युवा बेरोजगारों का भविष्य नहीं बचा, युवा बेरोजगारों का भविष्य, उनका पेपर ऐसे लीक होता रहा तो दो हज़ार तेईस में ये युवा बेरोजगार उन नेताओं का भविष्य लीक कर देंगे। तो तमाम युवाओं से अपील है, कल आप पहुंचे, मैं पहुंच रहा हूं शाहपुरा, और कल एक आक्रोश महारैली निकालकर सरकार तक सीधा मैसेज पहुंचाएंगे। राजस्थान के युवाओं को पेपर लीक मुक्त राजस्थान चाहिए, राजस्थान के युवाओं को अब न्याय चाहिए और सी बी आई की जांच के साथ साथ रासुका कानून चाहिए और जो तमाम डमी अभ्यर्थी हो, नकलची हो, जो भी अभ्यर्थी पकड़े जाते हैं उनको भी आजीवन बाहर किया जाए। इन तमाम मांगों को लेकर कल एक बार फिर अलग अलग जिलों के बाद, जैसे आपने देखा होगा जयपुर जिले में अट्ठाईस दिसंबर को हुआ, चोमू में चार जनवरी को, नावा में और कल जोधपुर में मुख्यमंत्री जी के गृह जिले में बड़ी संख्या में युवा बेरोजगारों ने अपना आक्रोश दिखाया है। अब कल शाहपुरा में आप सभी को अपने भविष्य के लिए, अपने मां बाप के सपनों के लिए आपको घरों से निकलकर आना होगा और मैसेज करना होगा, अब राजस्थान का युवा बर्दाश्त नहीं करेगा। अब पेपर लीक मुक्त राजस्थान भी चाहिए, सेकंड ग्रेड का अभ्यर्थी को न्याय भी चाहिए, वो बस कहां कहां गई थी उसकी भी जांच होनी चाहिए और अपराधियों की संपत्ति जब्त होनी चाहिए, बुलडोजर चलना चाहिए। अब राजस्थान का युवा बर्दाश्त नहीं करेगा, अन्यथा दो हज़ार तेईस में कांग्रेस सरकार को गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। तो तमाम युवाओं से अपील है, कल आइए और अपनी ताकत का एहसास राज्य सरकार को करवाइए। धन्यवाद।